अमीर आदमी लगातार अमीर और गरीब आदमी लगातार गरीब होता जा रहे क्यों? क्योंकि उसकी सबसे बड़ी वज़ा है हमें investment की knowledge नहीं है दोस्तो आज मैं आपको एक ऐसे plan के बारे में बताऊंगा जिसमें अगर आपके पास bulk में पैसा पड़ा है तो आप पैसे को काम पे लगा कर हर महीने उसका जो ब्याजय अपने अकाउंट में पासकते हैं जी हम दोस्तो सही सुना अपने हम बात करेंगे जी monthly interest payout scheme के बारे में क्योंकि जब भी monthly interest payout scheme का जिकर आता है तो सबसे पहले जो नाम है वो post office का आता है लेकिन आज हम बात करेंगे स्ट्रीट बैंक ओफ इंडिया की पूरी detail में जानेंगे rate of interest आपको क्या मिलेंगे कितने पैसे के ऊपर कितना interest आपको हर महीने मिल जाएगा सो topic आपको पता चल चुका है तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारा वीडियो तो देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं सबसे पहले मैंने स्ट्रीट बैंक ओफ इंडिया की जो official website है उसे open किया हुआ है मैं क्या करूँगा आपको सबसे पहले interest rate ही दिखा देता हूँ तो देखिए जैसे मैं नीचे आ रहा हूँ दिसंबर को जो rate of interest revise किये गए थे तो देखिए टेबल आपकी screen के उपर है सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दू जब भी आप monthly interest payout scheme के बारे में सोच रहे हैं तो आपको एक ऐसा time period और एक ऐसे rate of interest को ढूणना है जिसमें हमें सबसे जैदा rate of interest मिल रहा है तो देखिए table आपके सामने है मैं कम से कम एक साल से शुरुआत करूँगा देखिए अगर हम एक साल की बात करें तो rate of interest कितना है जी 6.80% और senior citizens पे 7.30% उसी तरह से अगर मैं 2 से 3 साल के लिए बात करूँ देखिए तो rate of interest कितना है जी 7.00% और senior citizens पे 7.50% बागी दोस्तों 3 से 5 साल और 5 से 10 साल के लिए rate of interest कम ही मिल रहा है सो मैं especially recommend करूँगा 2 से 3 साल के लिए देखिए दोस्तो rate of interest कितना है जी जर्नल पे 7.0% और senior citizens पे 7.50% अब अब ध्यान से समझेगा अगर हम post office की बात करें तो post office में fixed rate of interest है 7.40% चाहे वो जर्नल पे हो चाहे senior citizens पे लेकिन banking field में अलग-अलग मिल रहा है जर्नल पे 7.0% senior citizens पे 7.50% लेकिन banking के अपने कुछ फायदे हैं वो क्या फायदे होंगे जैसे ही हम calculation शुरुआत करेंगे हम आपको आगे बताएंगे तो मैं सीधा ही आपको monthly income calculator कह ले या monthly interest payout calculator के उपर लेकर चालता हो जी तो देखिए दोस्तो आप अपनी स्क्रीन के उपर देख सकेंगे तो देखिए दोस्तो आप देख सकते हैं monthly interest calculator तो मैं सबसे पहले आपको बता दू यह हमने एक website डिजाइन की हुई है monthly income calculator के लिए मैं इसका link जो है description में आपको देदूँगा आप अपनी requirement के हिसाब से monthly income चेक कर सकते हैं सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे कम से कम एक लाक रुपे के लिए rate of interest हमारा कितना है जी 7.0% journal पे time period हम मानके चलते हैं दो साल के लिए तो देखिए friends जैसे ही मैंने calculate किया तो हमारी monthly income कितने निकल के आगई 583 rupees जो हैं आपको हर महीने मिलते रहेंगे दो साल के लिए तो अगर मैं बात करूँ senior citizens की 7.50% के हिसाब से पारी monthly income कितनी बनके आगई 625 रुपीज यानि के 625 रुपे तो आगे बढ़ते हुए हम बात करेंगे जी पांच लाग की के मान लीजिए monthly interest pay or scheme में आप पांच लाग रुपे इन्वेस्ट कर रहे हैं सबसे पहले हम बात करेंगे जर्नल की दो साल के लिए तो क्या होगा जी आपको हर महीने दो साल के लिए पांच लाग के उपर 2916 रुपे जो हैं वो मिलते रहेंगे जी अगर हम बात करें senior citizens की तो देखिए friends senior citizens के उपर आपको हर महीने 3125 रुपे की जो monthly income है या हम कहले monthly interest है वो आपको मिलते रहेंगे जी दोस्तों मैं आपको फिर से एक बार बता दू ये जो लिंक है calculator का आपको मैं description में दे दूँगा आप इस लिंक पे क्लिक करके अपनी requirement के हिसाब से monthly income चेक कर सकते हैं सो आगे हम बात करेंगे 9 लाक रुपे की क्योंकि दोस्तों अगर हम compare करें post office से तो post office में एक single account में आप जैदा से जैदा 9 लाक रुपे इंवेस्ट कर सकते हैं मैं 7.0% यानि journal के भिहाब पर calculate करूंगा देखिए 5250 रुपे आपको मिल जाएंगे जी हर महीने अगर मैं बात करूँ senior citizens की 7.5% के इसाब से तो friends क्या होगा जी 5625 रुपे जो हैं वो आपको monthly interest के रूप में आपको हर महीने मिलते रहेंगे आपके account में तो दोस्तों ये तो रही बात 9 लाक रुपे की अगर हम post office से compare करें क्योंकि post office में monthly interest payout scheme में लोग जैदा invest करते हैं तो उसमें जो maximum limit है joint account पे वो है जी 15 लाक रुपे तो मैं 15 लाक रुपे भी चेक कर लेता हूँ देखिए 15 लाक रुपे invest करके 7.0% के इसाब से अगर मैं 2 साल के लिए calculate करूँ तो 8,750 पचास रुपे आपको हर महीने मिलते रहेंगे अगर मैं बात करूँ 7.50% के इसाब से तो क्या होगा जी 9,375 रुपे जो हैं वो आपको हर महीने monthly interest के रूम में आपको मिलते रहेंगे सो दोस्तों मैं आपको एक बर फिर से बता दू हमने इस calculator का link जो है वो generate किया हुआ है मैं इसका link जो description में आपको दे दूँगा आप अपने requirement के हिसाब से monthly income चेक कर सकते हैं जी दोस्तों अब जो सबसे बड़ा benefit है ना वो banking field का शुरू होता है देखिए post office में requirement क्या है आपको कम से कम 5 साल के लिए investment करनी होती है लेकिन banking field में ऐसा बिल्कुल नहीं है हमने देखी ना दो साल के लिए calculation करके देखा है और जो maximum limit है वो banking field में बिल्कुल भी नहीं है आप जितना चाहे पैसा जमा करवा सकते हैं सुमा आगे 20 लाग के उपर calculate करता हूँ पहले देखे 20 लाग के उपर 7.0% के हिसाब से अगर मैं calculate करूँ तो दो सालों के लिए 11,666 रुपे जो है वो आपको हर महीने आपके account में मिलते रहेंगे और 7.50% के हिसाब से 12,500 रुपे आपको हर महीने मिलते रहेंगे तो आप देख रहें ना दोस्तो किस तरह से हमने पैसे को काम पर लगा दिया और उस पैसे से हम जो है monthly income ले रहें हैं जी तो आगे मैं बात करूँगा अगर आपके पास बल्क में पैसा पड़ा है 30,000,000 रुपे तो देखी मैं 30,000,000 के ओपर calculate करता हूँ हर महीने आपके अकाउंट में मिलता रहेगा दो सालों के लिए अगर मैं 7.50% के हिसाब से calculate करूँ तो क्या होगा फ्रेंट्स 18,750 रुपे आपको जो है monthly interest payable होगा आपके अकाउंट में दो सालों के लिए सो ये तो रही बात 30,000 की सो माल लीजिए अगर आपके पास बल्क में पैसा पड़ा है जैसे के 35,40,000 तो मैं 40,000,000 के ओपर calculate करके देखता हूँ कि आपको कितनी income जो हर महीने मिल जाएगी देखी 40,000,000 मैंने फिल किया 7.0% के हिसाब से दो सालों के लिए तो आपकी monthly income देखिए 23,333 रुपे जो है वो आपको हर महीने मिलते रहेंगे अगर मैं बात करू 7.50% यानि सीनियर सीडिजन्स के भिहाब पर तो देखिए फेंड्स 25,000 रुपे आप यकीन नहीं मानेंगे दोस्तो 25,000 रुपे आपको हर महीने दो सालों के लिए मिलते रहेंगे आपके अकाउंट में सो दोस्तो अगर आपके पास bulk में पैसा पड़ा है और आप एक ऐसी investment करना चाहते हैं जिसमें आपको हर महीने monthly income मिलती रहे वो भी safe तरीके से सो सबसे best plan जो है monthly interest payout scheme ही है अगर आपके पास bulk में पैसा जएदा पड़ा है सो आप post office की बजाए banking field में investment कर सकते हैं सो हमने देखा किस तरह से आप SBI यान स्टेट बैंक को फिंडिया में monthly interest payout scheme में investment करके 25,000 रुपे महीने तक की जो interest है वो पा सकते हैं सो दोस्तों उमीद करता हूँ कि हमारे द्वारा दीगे जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर आपके मन में फिर भी कोई doubt हो या फिर question हो आप हमें comment के मादम से पूछ सकते हैं मैं उसकर apply करने की कोशिश जरूर करूँगा सो friends इस वीडियो में इतना ही